Hi friends, welcome back to Education India. तो देखिए UPTET में जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है उनके लिए यहाँ पे फाइनली बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ आ गई दोस्तों। तो आपको जो रिवाइज आंसर की होगी उसमें कौन कौन से जो प्रश्न होंगे उसके उत्तर बदले जाएँगे और किस प्रकार जो है अब की बार कितने जो कुल मिला के हैं वो प्रश्न बदले जाएँगे रिवाइज आंसर की में। तो देखिए फाइनली आज जो है आपकी जो आंसर की है वह जारी कर दी जाएगी लगभग जो है वो छः से साढ़े सात के बीच में, ये हमें रिपोर्ट मिली है दोस्तों। और ये लगभग आयोग ने यहाँ पे कहा है कि हम जो है वो आंसर की है वो छः से साढ़े सात के बीच में जारी कर देंगे। तो देखिए संशोधित उत्तर कुंजी को लेकर आ रही हैं बड़ी अपडेट जो कि आयोग को लेकर आ रही हैं दोस्तों। और उन्होंने बताया है कि हमने जो है वह प्रश्नों के हैं जो उत्तर हैं वह लगभग छः प्रश्नों में बदलाव किया है और ये उन्होंने यहाँ पे जो विशेषज्ञ टीम थी उसी से अनुसार बदलाव किया है। तो कौन से हैं वो छः प्रश्न देख लेते हैं वीडियो पे। लेकिन दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर आ रहे हैं पहली बार तो कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब एंड दबा दीजिए बेल आइकन को भी, क्योंकि यहाँ पर कराई जाती है गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन एंड UPTET की पल पल की अपडेट यहाँ पर मिलती रहती हैं। दोस्तों जो पर्सन थे वो कौन-कौन से पर्सन थे, लेकिन उससे पहले मैं आपको अपडेट बहुत ही बड़ी दे दूंगा। तो देखिए जो आपको आंसर की है उसमें देखिए दोस्तों आपके लगभग जो है वो छः से साढ़े सात के बीच में आएगी और आपको जो आपत्ति निस्तारण का कार्य था वो पूर्ण हो चुका है। तो अब आपत्ति निस्तारण में आपको जो है वो कितना नंबर जो है वो मिलने वाला है, तो देखिए वो बात हम फाइनली पहले कर लेते हैं। तो दोस्तों आपत्ति निस्तारण के बाद आपको कितना नंबर मिलेगा, तो देखिए फाइनली मैं आपको बता दूं तो आपको जो है वो रिपोर्ट के अनुसार जो है विशेषज्ञ टीम की जो रिपोर्ट है उसने अभी तक यहाँ पे फाइनल जवाब तो नहीं दिया है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर अपडेट मिली है थोड़ी बहुत कि जो आपको नंबर मिलेगा वो मिलेगा लगभग दस से पंद्रह, दस से पंद्रह आपको नंबर मिलना है। तो दस से पंद्रह नंबर बहुत ही अच्छे होते हैं दोस्तों, आप मान लीजिए। और देखिए दोस्तों इतना नंबर मिल रहा है तो यानी कि फुली फाइनल कट ऑफ जो है वो कम जाएगी, कट ऑफ आपकी होगी कम। तो कट ऑफ देखिए कम हो रही है तो जिनका नंबर नहीं हो रहा था, चले आ रहा था, सिलेक्शन नहीं हो पा रहा था, तो अब उनका भी हो रहा है सिलेक्शन UPTET में। तो देखिए UPTET जिन्होंने एग्जाम दिया है उनके लिए यहाँ पे बहुत ही अच्छी न्यूज़ आ गई है दोस्तों आपत्ति निस्तारण के बाद, क्योंकि आपको जो है वो दस से पंद्रह नंबर मिलने वाले हैं और इनका जो है वो आपत्तियों का निस्तारण किया गया है और लगभग चार हज़ार आपत्तियाँ जो हैं वो दर्ज कराई गई थी UPTET में, और जिसके बाद ही उन्होंने ये फैसला लिया है। और जैसा कि मैं बता दूं तो जूनियर लेवल वालों को इसमें काफ़ी कम फ़ायदा होगा, क्योंकि जूनियर लेवल जो था उसमें बहुत ही कम आपत्तियाँ दर्ज कराई गई थी और लगभग दोस्तों है वो यहाँ पे जो है वो कुल मिला के जो आपत्ति दर्ज हुई थी उसका लगभग जो बीस परसेंट यहाँ पे आपत्तियाँ, यानी कि दोस्तों लगभग आठ सौ के तकरीबन यहाँ पे आपत्तियाँ जूनियर लेवल में दर्ज कराई थी, जबकि प्राइमरी लेवल में लगभग जो है वो बत्तीस सौ आपत्तियाँ दर्ज हुई थी। तो देखिए इतनी आपत्तियाँ मिली हैं दोस्तों और प्राइमरी लेवल ने बहुत ही ज़्यादा आपत्तियाँ दर्ज कराई और इसके कारण यहाँ पर प्राइमरी जो लेवल था उस पर बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर आयोग ने विचार विमर्श किया और उसके बाद में जो है प्राइमरी लेवल वालों को काफ़ी फ़ायदा होने वाला। लेकिन दोस्तों आप ये मत सोचिए कि जूनियर लेवल वालों को कम फ़ायदा होगा, जूनियर लेवल वालों को भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि दोस्तों यदि प्राइमरी लेवल ने यहाँ पे कराई है, इसी वजह से दोस्तों उन्होंने आयोग ने जो जांची है आपकी जूनियर लेवल की भी आंसर की कि यहाँ पे कहीं इसमें भी तो गड़बड़ नहीं है, और इसी वजह से जांची और कहा कि सही है दोस्तों जूनियर लेवल में भी आ रही है कहीं कहीं गड़बड़, तो उन्होंने वहाँ पर भी आपकी भी जांच की है। लेकिन दोस्तों आपको नंबर तो है वो इतने ही मिलने वाले जिसके ये आंसर के में गड़बड़ हुई थी वगैरह हुई थी, तो वहाँ पर आपको भी नंबर मिलेगा, दस से पंद्रह नंबर आपको भी मिलने वाला दोस्तों। तो बहुत ही अच्छी खबर है दोस्तों आप सभी के लिए। और दोस्तों जैसा कि मैं बता दूं तो आपत्ति निस्तारण का कार्य हुआ था कितने को, उनतीस को, यानी कि कल हुआ था आपत्ति निस्तारण का कार्य। तो कल आपत्ति निस्तारण का फुल कार्य हो गया है और अब जो है वो तीस यानी कि आज तीस यानी कि आज को यहाँ पर जो है वो आंसर की आ जाएगी। तो आंसर की आपकी जो है वो छः से लगभग साढ़े सात यानी कि देखिए छः बजकर लगभग सात बजकर तीस मिनट पर आज के बीच में आएगी आपत्ति जो है वो आपकी आंसर की। क्यों दोस्तों? क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है वो लगभग आयोग जो है वो अधिकतर जो आंसर की वगैरह का कार्य करता है वो रात को ही शाम को ही करता है और छः से बाद में ही कार्य करता है ये ऐसा कार्य। इसलिए दोस्तों आज की जो अब की बार भी आएगी आंसर की वो आएगी छः से साढ़े सात के बीच में, और ये दोस्तों बिल्कुल सही है, इतने बजे ही आपकी आंसर की आएगी। और जैसा कि मैं बता दिया दोस्तों 10 से 15 अंक आपको मिलने वाले हैं, 10 से 15 अंक, तो ये बहुत ही अच्छी बात है, आप सभी को मिलेंगे 10 से 15 अंक। तो जिनका नंबर नहीं हो पा रहा, सिलेक्शन नहीं हो पा रहा था, किनको भी लग रहा था कि अब मेरा नंबर नहीं होगा, तो दोस्तों आप अब कर लीजिए, इतने नंबर आ रहे हैं आपके और जुड़ जाएंगे, प्लस होंगे, आपका सिलेक्शन होगा। बहुत ही अच्छी बात है आपके लिए, सभी के लिए, अभ्यर्थियों के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर कर दीजिए वीडियो को लाइक। और दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि आपकी जो है वो किन प्रश्नों में जो है वो संशोधन किया गया है, तो वो भी देख लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन बार बार आ रहा था कि किन प्रश्नों में जो है वो संशोधन किया जाएगा। तो देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं तो अभी जो मेरे पास जो क्वेश्चन है वह है छः क्वेश्चन है, लेकिन दोस्तों छः क्वेश्चन मैं बता रहा हूं जो कि है वो मेरे अनुसार है, लेकिन दोस्तों जो आयोग बता रहा है वो है लगभग दस से बारह के बीच में, दस से बारह के बीच में जो है वो प्रश्न जो है वो संशोधित किए जाएंगे। यानी कि अब की बार जो आंसर की अब की बार रिवाइज होगी उसमें दस से बारह क्वेश्चनों के जो है वो आंसर परिवर्तित यानी कि बदलाव किया जाएगा। लेकिन अभी जो मेरे पास है वह कौन कौन से क्वेश्चन है देख लेते हैं दोस्तों। तो देखिए पहला क्वेश्चन तो वह है जो कि तीसरा नंबर पर क्वेश्चन आया था, पूछा गया था एक क्वेश्चन जिसका भी यहाँ पर जो है वो संशोधन किया जाएगा। तो देखिए क्यों, क्योंकि यहाँ पर उसका कुछ संदेह वगैरह में आ गया था, गहरे में आ गया था क्वेश्चन, और इसी वजह से दोस्तों उसका आंसर आयोग ने जो है वो गलत डाल दिया था आंसर की में। इसी वजह से दोस्तों अब तीन नंबर जो क्वेश्चन आया था आपके क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था, आप मिलान कर लीजिए, वहाँ से दिख जाएगा आपको, मिल जाएगा। उस क्वेश्चन को अब जो है वो संशोधित किया जाएगा, यानी कि फिर से जो है वह आपको है जो आज रिवाइज आंसर की आएगी उसमें बदलाव किया जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन था जो था अपना यहाँ पर नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन में भी यही हाल रहा और जो है उसमें भी यहाँ पर आपके जो बदलाव होगा परिवर्तित होगा, इसमें भी यहाँ पर वही सेम टू सेम हाल रहा और यहाँ पर आयोग ने इसका भी आंसर जो है वो गलत डाल दिया था आंसर की में। फिर अगला नंबर क्वेश्चन था 21 नंबर क्वेश्चन। 21 नंबर क्वेश्चन में भी दोस्तों मैं बता दूं तो आपका जो आंसर था वह लगभग दोस्तों क्या था, ऐसा कुछ था कि वहाँ पर भी आपके जो क्वेश्चन का आंसर मिला वो गलत निकला। तो ये इस प्रकार के क्वेश्चनों के आंसर देखने को मिले गलत तरीके से। और आयोग ने कहा है कि हम इनको देखिए प्रश्न पर बोनस तो बोनस आपके जो आंसर की है उसमें सही सही हो जाएंगे। और मैंने जैसा कि बताया कि 10 से 12 क्वेश्चन सही किए जाएंगे, बदलाव किया जाएगा। तो दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन कौन सा था, तो दोस्तों अगला क्वेश्चन था इकहत्तर नंबर क्वेश्चन। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन इसमें दोस्तों संस्कृत का था जो क्वेश्चन, जिसमें लिली वगैरह का कुछ दिया गया था ऑप्शन, वही क्वेश्चन था सेम टू सेम। इसमें भी यहाँ पर आयोग द्वारा गलत आंसर दे दिया गया। और अगला क्वेश्चन मैं आपको बता दूं दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन था दोस्तों एक सौ पाँच, एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन। एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन पर भी यही हाल रहा और वहाँ पर भी आपका संशोधन किया जाएगा प्रश्न में। तो देखिए अगला क्वेश्चन था पचपन नंबर क्वेश्चन। पचपन नंबर क्वेश्चन में भी यही हाल रहा और सेम टू सेम हाल चला था और आयोग ने इसका भी गलत आंसर दिया। तो यहाँ पर इसमें भी आपको आंसर जो है वो गलत देखने को मिलने की वजह से आयोग द्वारा अब आपको जो है वो बदलाव किया जाएगा। तो ये तो थे छः क्वेश्चन मेरे द्वारा बताए गए, लेकिन जैसा कि आयोग ने बताया वो करेगा लगभग 10 से 12 क्वेश्चन को यहाँ पर फिर से यानी कि परिवर्तित कर देगा। तो ये क्वेश्चन जो है वो परिवर्तित कर दिए जाएंगे आयोग द्वारा। तो ये वो क्वेश्चन है जो आयोग द्वारा परिवर्तित किए जाएंगे। और जैसा कि मैंने बता दिया, ये तो फाइनली जो मैंने बताया अभी वो तो हो गए ही परिवर्तित, ये तो हंड्रेड परसेंट श्योर है दोस्तों, हंड्रेड परसेंट ये परिवर्तित होने वाले हैं। लेकिन इसके साथ ही जो है वो मैं बता दूँ 10 से 12 क्वेश्चन है और ये जो है विशेषज्ञ टीम ने पूरा का पूरा जो है यहाँ पे किया, विश्लेषण तो किया है, विश्लेषण किया है और फिर यहाँ पर जो है वो ये अपडेट दी है कि यहाँ पर इतने क्वेश्चन पे जो है वो संशोधन होगा और आपके जो पर बदलाव किया जाएगा इन प्रश्नों पर। तो देखिए क्या हो सकता है अब जो है वो नंबर आपको कितना मिलेगा, जैसा कि मैंने बता दिया 10 से 15 अंक आपको मिलने वाला है, 10 से 15 अंक आपको आपत्ति निस्तारण के बाद में दिया जाएगा। तो ये हाल रहा है और क्या कि कितना फ़ायदा होगा आप सभी को। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा फ़ायदा होने वाला है। अब आपको प्लस करना पड़ेगा। देखिए तो दस प्लस करेंगे आपकी जो कट ऑफ़ है, यानी कि आपके कितने नंबर साठ है तो साठ पर दस नंबर करने पर सत्तर हो जाएँगे और सत्तर वालों का सिलेक्शन हो ही रहा है इतनी। सत्तर वालों का सिलेक्शन हो ही रहा है तो सत्तर में आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो देखिए बहुत ही अच्छा फ़ायदा हो जाएगा साठ नंबर पढ़ने पर। और जैसा कि मैंने बताया है दस, लेकिन दोस्तों जिनके आ रहे हैं साठ तो उनके मेरे हिसाब से पंद्रह नंबर हो जाएँगे प्लस। तो पिचहत्तर का दीजिए आप नंबर और आपका आसानी से हो रहा है यहाँ पे सिलेक्शन। और UPTET में बहुत ही अच्छा है मौका शिक्षक बनने का। तो दोस्तों वीडियो को अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए।